नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो में फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और अभी मैं इस समय खेत पर हूँ, यही हूँ। तो एक भाई का अभी कमेंट आया कि विमल भाई बकरी को भूख कम लगती है, हमारे गोट को भूख कम लगती है और वो खाना प्रॉपर ढंग से नहीं खाती है, इस पर आपका कोई वीडियो है क्या? तो चूंकि इस पर मैंने कोई वीडियो बनाया नहीं है, अक्सर मैं वीडियो वही बनाता हूँ जो मेरे बकरियों में समस्याएं आती हैं और उन समस्याओं के निदान के ऊपर वीडियो बनाता हूं और उससे लोगों को लाभ मिलता है। तो चूंकि इस तरह की कोई समस्या आई नहीं और मैंने इतना सोचा भी नहीं कि बकरी कम चारा खाती हो, तो अब चूंकि ऐसी समस्या आई तो ये समस्या सिर्फ उन्हीं भाई की नहीं है, कई ऐसे भाई लोग होंगे जिनको ये समस्या होगी कि उनकी बकरी या बकरे प्रॉपर ढंग से चारा नहीं खाते हैं। अब चारा नहीं खाते हैं तो उसका सॉल्यूशन क्या है, क्यों नहीं खाते हैं? सबसे पहली चीज़ तो इस पर आपको गौर करना होगा क्यों नहीं खाते हैं। तो देखिए, यदि बकरी में दस्त वगैरह इस तरह से हमेशा लग जाते हैं, आप दाना देते हो उनका पेट फूल जाता है, या थोड़ा सा ज़्यादा डाइट खा लेते हो जाती है तो उल्टी करने लगते हैं, गोबर करने लगते हैं। यदि इस तरह की समस्याएं आती हैं और इसकी समस्या आने की वजह से Bakri chara Nahin Khati है, या एक रीजन ये हो गया कि बकरी की ये समस्याएं नहीं आती हैं, इसके बावजूद जो है बकरी चारा भर पेट नहीं खाती है, थोड़ा बहुत खाएगी, सूंघेगी, इधर उधर निकल जाएगी। तो यदि इस तरह की समस्या आपके साथ भी है तो आपको सबसे पहली चीज़ क्या करनी है, सबसे पहली चीज़ बकरी की आपको कीड़े की दवा देनी देनी है। तो यदि आपने इतना कर लिया है, कीड़े की दवा दे दी है, इसके बावजूद बकरी नहीं खाती है, तो आपको कीड़े की दवा देने के बाद कंटिन्यू एक महीने तक लीवर टॉनिक आपको चलाना चलाना है। 20-25 दिन आप लीवर टॉनिक देंगे। लीवर टॉनिक आपको 15 से 20 एम एल जो है बड़ी बकरी को देना है। यदि छोटी बकरी है तो आप 10 एम एल और छोटे हैं तो 5 एम एल इस तरह से दे सकते हैं। कंटिन्यू ये चीज़ें देनी है। साथ में आप जो भी दाना बाटा ऐड करते हो उसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा जो है वो ऐड करना है। और इसका रिजल्ट कब मिलेगा? इसका रिजल्ट आपने खिलाया, मान लीजिए आपने इस महीने चालू किया तो इस महीने आपकी बकरी की भूख नहीं खुलने वाली है, इसका रिजल्ट जो मिलेगा वो नेक्स्ट महीने मिलेगा। तो आपने क्या किया, डिवार्मिंग किया, लीवर टॉनिक चलाया, इसके साथ आपको भूख बढ़ाने वाले जो पाउडर आते हैं, जो आयुर्वेदिक पाउडर आते हैं, जैसे हो गया हिमालय बत्तीसा या रूचा मैक्स, ये पाउडर ले आइएगा, थोड़ा सा सानी में मिला के खिला सकते हो या फिर दाने बाटे में मिला के खिला सकते हो। ये मिलाना ही मिलाना है। यदि जिन बकरियों में पेट फूलने की समस्या या अक्सर दस्त होने की समस्या, थोड़ा बहुत चारा खा लेते हैं, हाजमा ना होने की समस्या, ये यदि समस्याएं आपको बकरियों में हैं और फिर Bakri chara Nahin Khati Hai तो आपको रूमन एफएस एक पाउडर आता है, छोटी पाउच आती है, 115 ग्राम के आसपास आती है, आपको खरीद के लाना है और 25 से 30 ग्राम 4-5 दिन आपको बकरी को दे देना है। आप ये दे के देखिएगा और रिजल्ट देखिएगा। रिजल्ट कब मिलेगा? खिलाने के एक डेढ़ महीने बाद आपकी बकरी भरपेट चारा खाएगी और जो खाएगी उसको अच्छी तरह से पचाएगी भी। बस आपको यही इतना जो मैंने प्रोसेस बताया इतना करना है। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा कि एकदम से आपको नहीं खिलाना है कोई भी चीज़। जैसे आप दाना बाटा देने जा रहे हो तो एकदम से नहीं रखना। जैसे आप पहले नहीं दे रहे थे, भूख बढ़ी बकरी की, आपने क्या किया एकदम से आधा किलो रख दिया। ये नहीं करना है, आपको थोड़े से स्टार्ट करना है, 100 ग्राम से स्टार्ट करना है, दो ढाई सौ तीन सौ ग्राम इतना बकरी को दाना देना है। साथ में हिमालय बत्तीसा, रूचा मैक्स, ये जो पाउडर हैं इनमें से कोई एक आपको लेना है। आप इसको कंटिन्यू महीना दो महीना कंटिन्यू चलाना है। और एक और चीज़ लास्ट में बता देता हूँ, बहुत ध्यान रखना, यदि आप बकरियों को नमक नहीं दे रहे हैं, 3 नमक होते हैं, यदि तीनों नमक नहीं दे रहे हैं, सेंधा नमक, काला नमक और ये जो आयोडीन वाला नमक होता है, ये 3 नमक तो आपको ऐड करने ही करने हैं। और जो Bakri chara कम खाती है उसको थोड़ा सा बढ़ा के मात्रा देना है, क्योंकि जब आप नमक की मात्रा बढ़ाएंगे तो उसको प्यास लगेगी, पानी पिएगी तो चारा उठाएगी। ये बिल्कुल हकीकत है, प्रैक्टिकल किया हुआ है, आप करके देखिएगा। नमक की क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिएगा, आपकी बकरी भरपूर जो है चारा खाने लगेगी।